अब देखो क्वेश्चन नंबर जो टेन है ना वो और भी आसान है, तुमको ये हार्ड लग रहा है। इसमें you by we का फार्मूला भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करो कि एक फंक्शन ये है तुम्हारे पास, एक फंक्शन ये है तुम्हारे पास, एक फंक्शन ये है तुम्हारे पास, जोड़ घटाव में है, तो जोड़ घटाव में हम डिफ्रेंसिएशन को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो हम इसको पहले मान लेते हैं y बराबर ए एक्स का पावर फोर को क्या हम लोग x का पावर माइनस फोर लिख सकते हैं, बोलो। फिर माइनस है b तो माइनस बी रहने देंगे, एक्स स्क्वायर को हम लोग x का पावर माइनस टू लिख सकते हैं और प्लस कॉस एक्स। अब देखो ये हो जाएगा x का पावर n के फार्मूला पे, x का पावर n का डैश क्या होता है, n into x का power n minus one, n into x का पावर n minus one. तो a तो कांस्टेंट बोला है, तो जब हम d y by d x निकालेंगे तो a बाहर होगा और x का पावर माइनस फोर का डिफ्रेंसिएशन माइनस फोर होगा और x का power minus four minus one होगा। यहाँ पे बहुत लोग माइनस तीन कर देता है, माइनस चार में से माइनस वन घटेगा तो माइनस पाँच होगा, फिर आपका ये माइनस बी बाहर और x का पावर माइनस टू का जब डिफ्रेंसिएशन करोगे तो माइनस टू बाहर आएगा और x का power minus two minus one. क्या ये सहमत हो इससे? b बाहर है और x का पावर माइनस टू का माइनस टू बाहर और x का power minus two minus one. आ cos x का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, माइनस साइन एक्स। तो अब जो है dy by D x कितना आ जाएगा, माइनस फोर ए एक्स का power minus five minus minus plus two b x का पावर माइनस थ्री और माइनस साइन एक्स। अब फिर से जो पावर में माइनस है उसको हम नीचे लिख सकते हैं, यानी कि four a divided by x का पावर जो माइनस फाइव है वो प्लस फाइव बन जाएगा, फिर plus two b divided by जो एक्स का पावर माइनस तीन है वो प्लस तीन बन जाएगा और माइनस साइन एक्स को तो उतारना ही है। तो ये तुम्हारा आंसर हो गया। और भी कोई क्वेश्चन में तुमको अगर समझना है तो पूछ लो, अभी बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, अभी मेरी कोई क्लास नहीं होती है। देखो अब ये जो तुम्हारा क्वेश्चन है एक्स प्लस बी का पावर एन, इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो जरा सोचो कि अगर तुम्हारे पास x का पावर n होता था तो डिफ्रेंशिएशन n into x का पावर n minus one करते थे। अब तुम्हारे पास जो फंक्शन है वो ए एक्स प्लस बी का पावर n है, तो यहाँ x के जगह पे, मतलब ये ए एक्स प्लस बी के जगह पे अगर x होता तो x का पावर n का डिफ्रेंशिएशन क्या करते तुम, n into x का पावर n minus one करते, अगर यहां पे x होता तो x का पावर n का क्या करते, n into x का पावर n minus one. समझ में आ रहा है बात? तो यहां पे x के जगह पे ax plus B है, x के जगह पे ax plus B है, तो जो फार्मूला तुम लिखोगे n into x का पावर n minus one वो n लिखोगे, लेकिन x के जगह पे तुम ax plus B लिखोगे और n minus one, फिर इंटू, अब एक्चुअली जो x है वो x थोड़ी था, x तो ax plus B था ना, तो ax plus B का भी डिफ्रेंसिएशन करना पड़ेगा आगे। तो इंटू में हम क्या लिखेंगे, ax plus B का डिफ्रेंसिएशन। तो ax plus B का डिफ्रेंसिएशन कितना होगा, ax का डिफ्रेंसिएशन a होगा, अब प्लस b का डिफ्रेंसिएशन जीरो, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, a plus zero मतलब a, यानी कि a into N और ax plus B का पावर n minus one. यही चेन रूल होता है कि पहले हमारे पास जब हम यहाँ पे खड़े होंगे तो हमको क्या मिलेगा, पहले हम जाएंगे तो ये ब्रैकेट मिलेगा, तो ब्रैकेट मिलेगा तो ब्रैकेट का पावर n है तो पावर n वाला डिफ्रेंसिएशन करेंगे, तो n into x plus b का पावर n minus one, फिर अंदर घुसेंगे ब्रैकेट के अंदर तो ax plus B मिलेगा, तो ax plus B का डिफ्रेंसिएशन करना है तो ax का करेंगे b का करेंगे, तो ax का डिफ्रेंसिएशन a हो जाएगा, x का डिफ्रेंसिएशन तो वन होता है, a बाहर, अब b का डिफ्रेंसिएशन जीरो। अब तुम बोल रहे थे कि सर क्वेश्चन नंबर आप हमें थर्टीन समझा दीजिए, तो अब थर्टीन भी आसान हो गया। ए एक्स प्लस बी का होल पावर एन है और सी एक्स प्लस डी का होल पावर एम है। थोड़ा सा क्वेश्चन मिटाना पड़ेगा, प्रिंट करो इतना। सबसे पहले ये बताओ कि क्या ये u into we के फॉर्म में है, इसे हम u मान सकते हैं, इसे हम v मान सकते हैं, बोलो। तो जब dy by D x निकलेगा, इसको अब तुम y मान चुके हो तो तो u into we का करना है, तो u into we का डिफ्रेंसिएशन के लिए u का dash v as it is plus v का dash u as it is, तो ये फार्मूला था। अब लिखेंगे u का डैश, u का डैश मतलब ए एक्स प्लस बी का पावर n और इसका हमको लिखना होगा डैश और v as it is, तो सी एक्स प्लस डी का power n sorry m as it is रहेगा, फिर प्लस v का डिफरेंशिएशन, तो ये जो बाहर किए रहते हैं ना वही भी रहता है, तो सी एक्स प्लस डी का पावर m जो था उसका डैश और कौन एज it is, तो ए एक्स प्लस बी का पावर n जो है एज it is रख देंगे। अब डिफरेंशिएशन आप जानते हो, अगर हमको ए एक्स प्लस बी का पावर n का डिफरेंशिएशन करना है तो हम क्या सोचेंगे कि पहले जब हम आएंगे अंदर की तरफ इसको डिफरेंशिएशन करने तो पहले हमको पावर मिलेगा, पावर मिलेगा ना, ए एक्स प्लस बी पहले ब्रैकेट ही ना मिलेगा, तो ब्रैकेट जब ब्रैकेट को देखोगे तो ब्रैकेट पे पावर दिखाई देगा। जब गेट में एंटर करेंगे, ये गेट है मेरा, इसको डिफरेंशिएट करना है तो इसका गेट हमारा पावर एन है, तो पहले पावर का डिफरेंशिएशन होगा। तो पावर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, एन इंटू अगर एक्स है तो एक्स का पावर एन माइनस वन, तो यहाँ पे हमारा एक्स के जगह पे एक्स प्लस बी है, तो ये हो जाएगा एन इंटू एक्स के स्थान पे एक्स प्लस बी और उसका पावर एन माइनस वन। फिर गेट के अंदर घुसेंगे, ये पावर पे तो कर लिए, अब गेट के अंदर घुसे तो हमको मिला ए एक्स प्लस बी, तो ए एक्स प्लस बी का डिफरेंशिएशन क्या होगा, इनटू में ए होगा। क्यों? क्योंकि ए एक्स का डिफरेंशिएशन में ए बाहर, एक्स का डिफरेंशिएशन वन और बी का डिफरेंशिएशन जीरो, तो इसका डिफरेंशिएशन कर लिए, इसको एज it is लिखना था सी एक्स प्लस डी को, तो C x plus d as it is रहेगा पावर में एम प्लस, अब यहाँ पे जब आए तो ये सी एक्स प्लस डी का पावर एम था, उसका डिफरेंशिएशन करना था, तो कहानी तो वही है कि एक्स का पावर एन रहा था तो एन इंटू एक्स का पावर माइनस वन, तो जब हम पावर एम देखें तो एम बाहर हो जाएगा और सी एक्स प्लस डी का पावर एम माइनस वन हो जाएगा। तो ये पावर का किया अभी, अब अंदर घुसेंगे तो सी एक्स प्लस डी मिलेगा, तो अब सी एक्स प्लस डी का डिफरेंशिएशन जब करेंगे तो सी बाहर, एक्स का डिफरेंशिएशन वन और डी का डिफरेंशिएशन जीरो और ए एक्स प्लस बी का पावर एन बाहर, ए एक्स प्लस बी का पावर एन जो है वो एज it is बाहर रहेगा। अब सिंप्लीफाई कर दो आप, ये कितना आएगा, ए प्लस जीरो, ए आएगा ना, तो ये वाला ए और ये वाला एन सब गुने में ही है, सब मल्टीप्लाई में है, तो आप एन इंटू ए लिख सकते हो, ए एक्स प्लस बी का पावर एन माइनस वन और सी एक्स प्लस डी का power m, C x plus d का पावर एम। उधर अगर देखा जाए उधर अगर देखा जाए तो यहाँ एम बचा, यहाँ सी बचा, तो यहाँ पे एम हो गया, सी हो गया और सी एक्स प्लस डी का पावर M minus one into a x plus b का पावर एन। ये बात समझ में आया? प्रिंट करिए, सुनिए। अब यहां पे देखिए ध्यान से, ए एक्स प्लस बी का पावर एन माइनस वन और वहां पे ए एक्स प्लस बी का पावर एन, इस दोनों में कुछ कॉमन नजर आ रहा है, इसमें और इसमें। कॉमन लेने का तरीका होता है, वो नहीं सीखोगे तो दिक्कत होगा। अगर हम बोलें कि ये मेरा एक्स क्यूब है और ये मेरा एक्स का पावर फोर है, तो दोनों में कॉमन क्या है? एक्स का पावर तीन कि एक्स का पावर चार? एक्स का पावर तीन कॉमन है। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे? वन, और यहाँ पे लिखोगे एक्स, लिखोगे ना। इसी को जरा दूसरे तरीका से देखो, एक्स का पावर तीन लिख दिए, आ इसको हम लिख दिए एक्स का पावर चार को तीन प्लस एक, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? अब तीन में और तीन प्लस वन में कम कौन है? तीन है कि तीन प्लस वन है? कौन कम है? एक्स का पावर तीन कम है कि एक्स का पावर चार कम है? मतलब तीन प्लस वन कम है कि एक्स का पावर तीन कम है? तो एक्स का पावर तीन कम जो होता है, वो जो कम होता है वही कॉमन लेते हैं, जो कम होता है वही कॉमन लेते हैं। तो इसमें क्या बचेगा? वन, आ इसमें तीन ले लिए थे तो कितना बचेगा? एक्स का पावर वन बचेगा। उसी तरह से यहां पे समझने की कोशिश करना बहुत इंपॉर्टेंट है। एम तो यहाँ पे ए एक्स अब प्लस बी का पावर एन माइनस वन है, यहाँ पे ए एक्स प्लस बी का पावर एन है, तो दोनों में कम कौन माना जाएगा, एन माइनस वन को कि एन को? तो ए एक्स प्लस बी का power n minus one common ले लिया जाएगा। फिर सी एक्स प्लस डी का पावर एम है और यहाँ सी एक्स प्लस डी का पावर एम माइनस वन है, तो दोनों में पावर में कम कौन है? तो यहाँ पे हम एम माइनस वन भी कॉमन ले लेंगे। अब अंदर क्या बचेगा, यही ना देखना है। तो अंदर देखो इसमें क्या बचेगा, इसमें अगर हम पूछे तो क्या बचेगा, एन इंटू ए बचेगा ना, तो ये एन ए बचा। और देखो ए एक्स प्लस बी का पावर एन माइनस वन तो पूरी तरह से कॉमन है, और यहाँ पे सी एक्स प्लस डी का पावर एम है और यहाँ पे सी एक्स प्लस डी का पावर एम माइनस वन है। तो अगर तुमसे पूछे तो क्या ये एम जो है उसको ऐसे लिख सकते हो, m minus one plus one.
पहले क्या था, m ही था ना, तो m को माइनस वन प्लस वन लिख सकते हो। तो हम ये कह सकते हैं कि सी एक्स प्लस डी का power m minus one common है, तो यहाँ क्या बचेगा, सी एक्स प्लस डी का पावर वन बचेगा। तभी ना सी एक्स प्लस डी और सी एक्स प्लस डी का गुना करोगे तो m minus one और यहाँ का वन जुटेगा तो m बन जाएगा। बात समझे? ये जरूरी है समझना, इसीलिए हम आपको समझा दिए। यहाँ पे फिर एम सी बचेगा, ये m और c बचेगा, क्योंकि कॉमन केवल पावर वाला लिए हैं तो कांस्टेंट वाला बचेगा। अब देखो सी एक्स प्लस डी का पावर m minus one है, वो कॉमन है पूरी तरह से ना, और ए एक्स प्लस बी का पावर जो n दिखाई दे रहा है उसमें से अगर आप ए एक्स प्लस बी का power n minus one common लिए तो ए को बचेगा कि नहीं, तो ए एक्स प्लस बी का पावर वन बचेगा। तभी दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ एन माइनस वन और यहाँ का वन जुट जाएगा तो एन आ जाएगा। यही आंसर दिया है आपका। तो आपके बुक का आंसर को मैच कराने के लिए किया गया। पहले ये लिखा गया है M C into X plus B और फिर प्लस लिखा गया N A into C X plus D, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आंसर आ गया, ठीक ना। तो ये आप बना सकते हैं। समझ गए बात को?